प्रभु येशु की वचन कहते हैं तुम मन्शुर के सामने मेरे नाम जब लिया जाएगा उसी समय मैं भी सुर्व गुदूदों के बीच उने और मेरे पिदा के सामने तुमारे नाम भी लिया जाएगा हाइने के ताल पर ये हमारे पवित्र वचन में प्रभु कहते हैं तुम मेरी साच्ची हो हम में और आप प्रभु का साच्ची बनना चाहिए आज के दिन मैं आप लोगों के सामने मेरा एक विशेश अनुपो मेरे जिन्दीगे में जो गठा था उसके बारे में बताना चाहूँगा वो अनुपो है येशु का नाम के शक्ति का बारे में वो अनुपो बताने से पाले एक वच्चन पढ़के में आगे बढ़ना चाहूँगा ये वच्चन मैंने लिया है प्रेरिट ग्रद में चौता अध्याई गैरा और बारे में वच्चन मैं पढ़ना चाहूँगा वही पत्र है जिसे आप कारिगरों ने निकाल दिया था और जो कौने का पत्र बन गया है किसी दूसरे विक्ति के दुवारा मुक्ती नहीं मिल सकती क्योंकि समस्त संसार में इसान नाम के सिवा मनुश्य को कोई दूसरा नाम नहीं दिया गया है जिसके दुवारा हमें मुक्ती मिल सकती है जब हम बाइबल मिल देखते हैं ये शुमस्य का नाम किसने दिया था है हम सब को मालूम है येशु का जन्म से पहले ही हमारे सुर्ग की पिठा ने वो नाम दिया था वो नाम में इतना ताकत है शक्ति है जब कोई भी विक्ति उस नाम को अपनी हरते से पुकारते हैं उनके खरीब सुर्ग उतराते हैं क्योंकि येशु ने कहा है मैं दुनिया के अंत तक तुमारे साथ हूँ येशु मैं प्रिय भाई और वहनों दोजार साथ जेनिवरी तीस तारी को खरीब साड़े आठ नो बज़े के बीच में मेरे जिन्दिये में एक महतबोर गड़ना गड़ी वो इस प्रगाज था मैं उस समय एक पार्ट ताइम और काम करते थे एक आफिस में मेरे आंग के कमजोरी के वज़े से आंग में कुछ प्रॉब्लम में उसी के वज़े से मैंने पार्ट ताइम करता था और मेरे बोस हमेशा मुझे जाते वक्त चोड़ने के लिए मदद करते मगर जो पर्टिकलर दिन जो 2000 साल जैनुवरी 30 तारी को कुछ काम के वज़े से हम देर हो गए थे और उन्हें उसी दिन उनकी कोई रिस्तदार के साधी में बाग लेना था इसलिए उसने कहा देखो जोई मैं आपको गाजी पूर नाम के एक जगा है हमारा नोएडा के साध़ चार पांच किलो मेटर दूर है उदर मैं आपको गाड़ी में छोड़ देगा उदर से आप एक गाड़ी लेके चली जाना गर तो पास में है नहीं तो मैं देर हो जाएंगे आपको चोड़ के आएगा तो मैंने बोला कोई बात से मुझे उदर छोड़ दी जी हां मैं उदर स्थंड के मौसम थे मैं सूट पाना हुआ थे एक वाइट शर्ट और ब्लैक कोट था और मुझे उसे दिन कुछ पेइमेंट भी ला था वो म आते जाते रहते हैं ब्रस में आने के लिए मुझे हिम्मत नहीं थे कि बहुत बीड़ थे साड़े आठ नो बज़े का समय था उस समय अचाने के एक ओटा ओटो रिचा शेरिंग ओटा आके खड़े हो गे और मेरे पास आकर पूछा आपको कहान जाना है मैं मैंने बोला मु में बैटे हैं शोड ओढ़ा हुआ है और आगे ड्राइवर के साथ भी एक बंद्या बैटे है मैंने सोचा कोई सवारी होगा तो उसने बोला आप नोईडा हम चोड़ देंगे बारे सक्ट रहे ना पास में मैंने सोचा ठीक है तोड़ी 10-15 मिट का समय के बात है मैंने अपन बीच में बैट जाए नहीं तो आपको ठंड लग जाए मैंने देखा दाए तरफ वो टार पालिंग डाला हुआ था और ठंड के मौसमते में बीच में आके बैट गया मैंने बैग अपनी गोद मेरे के बैट गया गाड़ी स्टार्ट होगी जैसे कल्यानपुरी जो पोलिस कोई आके मेरे मन में ऐसे लेका उधर उत्र जाओगा तो मैंने सोचा यह कोई मालिशी रूप से कुछ ऐसे शंक आके आओगा अभी तोड़ी पांच-सात मिन्ट के बात है मैंने दोबारा उसमें बाइड गया मैंने लिक उत्रा नहीं जैसे कल्यानपुरी पोलिसों के एक पट्रोड पंब है पट्रोड प्रोड से पाहल है दोनों जगा खाली है रोड का कुछ भी नहीं उस समय बिल्कुल खाली था उस जगा पर जैसे ही आ गया जैसे मेरे आप दोनों बगल में बैटे थे उसने एकदम मुझे गयर का टाइप कस के पकड़ा जैसे पकड़ा म तब दो चालक थे जो ड्राइवर थे उसने बोला चिला कर बोला उसको मार दो तब तक जो ड्राइवर के साथ में जो बैटे थे उस वक्ती हैसे उदर से आकर आकर अपनी दोनों गुटना मेरे चाती परका और मेरा मुँव में ऐसे पकडा और पिस्टल जैसे एक लोह के चिस मेरे मुँखे अंदर गुषा दिया मुझे दिखाईय नहीं दे रहे थे और मेरा ऐसे पकड़ कर मुँखे अंदर गुषा दिया और जबरस्त गुसाया और मेरे धांद पूरा अंदर को मुड़ गया, कून बहने शुरू कर दो गया, मुझे आवास नहीं निकल रहे थे और घरतन में बहुत दर्द हो रहे थे, क्योंकि पीछे को ऐसे मोड़ कर पकड़ा है, तीन लोग पकड़ा हुआ है, मुझे समझ माग जैसा मैं सोचा था, उसने मेरा कोट के अंदर हाट डाला, एक जेवच से एक मुबाइल निकाला, मैंने दू मुबाइल रख थे, क्योंकि दूसरा पॉकट में था, इसलिए उसने एक मोबाइल को देखा थवझे उसने मुबाइल निकाला पा ले, उसके बाद वो पर्स को और मुझे कस्क के पकड़ा है मुझे सास लेने में तकलिफ हो रहे थे और मुझे QUOI DARD मैसूस नहीं हो रहेते मगर मुझे क्या करना है मेरे अंदर से ऐसे एक प्रस्ण ना लिए अचानक मेरे अंदर से इस तिन ये सेकल की अंदर जो भी कुछ भी हो रहा है अचानक ऐसे मुझे एक प्रेयर ना मिली, तुम येशु का नाम लेगो मैंने अंदर प्रातने करने शुरू किया, मेरे प्रबु मैं अपनी आत्मा को आपकी हातों पे सोगता उसके बाद जो मुझे आवास टीसर ने निकल पाते हैं उसी का दरिये मैंने अपनी मले आडम बाशा में येशुवे, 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 येशे तीन या चार बार मैंने बोला उनको समझ में नहीं आया होगा मैंने क्या बोला है क्योंकि एक तो आवास ऐसे निकलते हैं और दुसरा मैं क्या बोल रहा है उनको समझ में नहीं आदे मागर मैंने एक जीस नोटीस किया उसी बद उधर एक ठरावट उन लोग में मुझे महसूस करने लगा तुरत तुरत जैसे ही मैंने येशु का नाम लिया उसी वक्त एक विक्ते नह कहा ओटो गुमा दो इतना मी मुझे दोनों जो कसके पकड़ा था वो डीला कर दिया और मेरे मुग के अंदर से उसने बोड़ी खा रहा और वोटो ऐसे मुड़ दिया कोई जगा पर और उसके बाद उसने कहा आप उतर जाओ मैंने अपनी वो लेदर बैग जो आफिस में ले जाता था वो बैग मैंने अपनी गोल से पकड़ कर नीचे उतर गया मागर उसने चीनने के लिए कोईशिस नहीं किया क्योंकि वो सब ढरे हुए थे पता नहीं क्यों और मेरे अपनी अंगुटा में जो उंगलिया में जो शादी का रिंग थे और गड़ी थे मागर कुछ उन्होंने चीनने के लिए कोईशिस नहीं किया वो बोला आप जल्दी उतर जाओ, जैसे उतरने के बाद मैंने पूचा मेरे पर्स वापस कर दो, अगर तुम्हें पैसा रेकना है पैसा रेकलो, क्योंकि उसके अंदर मेरे ATM कार्ड, मेरे लाइसेंस और आइडेंटी कार्ड सब कुछ है, वो बोला मैं दे दूगा आप चलो, चलो चलो करके, मैं जैसे उतरा उसने ओटो लेकर बागरें शुरू कर दिया, मेरे पीछे दोड़ा, हेल्प हेल्प करकर, मैंने आवास उडाया, मगर किसी ने भी मुझे मदद नहीं किया, क्योंकि जो लाइट का रिफलेक्शन के वज़े से मुझे बाद में पता चला, मे पीछे दर्ग तक उसके पीछे दोड़ा और वो गाड़ी उदर आके फेस्ट्री की तरफ मोड लिया, फिर मैंने रुक कर सोचा क्या करू, मुझे याद आ गया मेरे बाद, दुसरा मॉबैल है, मॉबैल फॉन रखा है, जो मेरे परसनल वाला, जो वो निकाला और मेरे में तक मेरा मूँ एकदम सूसन मौटा हो गया था, क्योंकि सबका नाकून इदर लगया था, और उसने बोला, पॉलिस में हम कंप्लाइन लिख देते हैं, मैंने बोला, उससे पाहले गर चलते हैं, गर पे आगे, जैसे दर्वासा कोला मुझे देके मेरा मम्मी और मेरा पत् पते हैं, और चेरा एकदम फूल गए थे, हमने तुरंट मेरा बेड़ा बेटा भी आगया, फिर उसके बाद हमने कैलाज शास्पतार में गया, और एक इंजेक्शन बारे लिया, और दूसरा दिन हमने जो डेंदिस्ट के पास गया, क्योंकि मेरे आगे का ये दान्दे हिल पते हैं, डॉक्टर ने चेक करने के बाद बोला, शायद ये नीचे का और उपर के एक दान्द निकालने पड़ेगा, कि वो बिल्कुल रूट से हट गया है, मगर आज कुछ नहीं कर सकते, मैं एक दवाई देता हूँ, वो खाके थी दिन के बाद आ जाना, उसके बाद में मेरे मन में तोड़ा सा दुखा आ गया था, आगे का दान्द निकल जाए कितना पुटा लगेगा, घर पे आगे, मेरे प्राट्रा ग्रूप के सदर से कोर ग्रूप में मबस, उस समय एफ सी सिस्टर्स, कुछ लोग हमारे कोर ग्रूप में नहीं था, और खास करकर, हमारे ए आगे हैं, वो सुर्ग में बाइट कर हमारे लिए प्राट्र करती होगी, वो लोग आके मेरे लिए बहुत प्राट्रे की, आशो बहाब कर प्राट्रे की, जाते बग्त सिस्टर्फेल सिस्टर्स द्रा ने भी कहा, जो कुछ नहीं होगा, प्रभु येश्व आपको आजिस येश में प्रें भाई और बैनों तिसरा दिन मैंने दंदिस के पास गया डॉक्टर चेक कर लिया उसके बास डॉक्टर ने कहा यह भी निकालने के जुरूरत नहीं है लग रहा है वो सही और रहा है आज थैरा चौदा साल हो गया आज तक मेरे दातों में कोई प्रोप्लम नहीं हुआ है सारे महत मेरे प्रभु येश को दे रहा हूँ मेरे ये अनफ़ों आप लोगों के साथ बाटने का मतलब यही है जब अमारे जिंदिगी में ऐसा कोई रास्ता नहीं हूँ ऐसे अवसर पर या खरदे टूट कर खरदे से जब हम येशु का नाम लेते हैं सुर्ग उदर उतराते हैं उतराते हैं सुर्ग उतराते हैं जब येशु का नाम जब हम अपनी होटों से विश्वास के साथ लेते हैं उदर सुर्ग उतराते हैं ये अनफ़ों मुझे भूआ है आज में मैं सोच रहा हूँ क्यों उन लोग ने मुझे छोड़ दिया था उसी वक्त क्यों मेरे हाद में जो कुछ उन्हें पैसा वार सब लूटने वाले विक्ति लोग हैं जो अन्य चीज क्यों नहीं लिया हैं उसके तीन चार दिन के बाद वोई लोग एक केरला के एक मेट्र हॉस्पिटल में काम करना वाले विक्ति को बहुत बुरी दरग जग में करके रस्ते में फिंग दिया था हॉस्पिटल में अटमीट हुआ यही गैंग करते थे मगर पाद में पता चला पांचे मैने के बाद उन्हों को पकड़ा मैंने हम लोग पैपर में पढ़ा था मेरे घारे का ताल पे रिया यह है येश्व में येश्व का नाम में बहुत ताकत है शक्ति है मुझे उस समय साथ लेने के लिए भी तकलीफ थे और कोई मुझे मदद करने के लिए उदर नहीं आ सकते थे उस समय में अपनी हरते से तूटकर येश्व के नाम लिया उसी वक्त समगदारी ये अनपव येश्व का महिमा के लिए आप लोग के सामने रखता है जब भी आपके जिन्दिगे में भी ऐसे कुछ गटना आते हैं कुछ अनपवा आते हैं तकलीफ आते हैं अपने होटों स एक बार येश्व का नाम पुकार के देखें जिए येश्व से कहिए येश्व आप है मेरे घर्णा में प्रणा आपका करुणा में मैं आश्रे रखता हूं और खुद आनको खरके दिखेजिए जे येश्व और खुद आते हैं